आज हम स्टाटिस्ट मॉडल आफ कॉर्परेट सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी लेने वाले हैं इसके जो पिछले मॉडल्स है ट्रस्टिशिप मॉडल्स या स्टेक्षोल्डर मॉडल्स या एठिक्स का जो मॉडल्स इस सब के अलग-अलग वीडियो मेंने बनाए आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो आपको सब्जेट का प्लेलिस मिल जाएगा चैनल को सब्स्वाइब किया तो आपको रेगिलर वीडियो अपडेट्स भी मिल जाएंगे तो हम शुरू करते हैं स्टाटिस्ट मॉडल्स बहुत बड़िया कंसेप्ट है और यदि आपको exam में short note में status model आप फेक नहीं पाओगे क्योंकि आपको status ethics model आप थोड़ा उपर नीचे करेंगे but status आपको statistical words हुझेगा तो ये status model exam में आए ना तो ये concept जाने भी गयर आप फेक नहीं पाओगे तो ये concept क्या हम समझते हैं corporate social model या corporate social responsibility का second model first कुंसा था आजादी के पहले trustorship महात्मा गंदी ने जो दिया तो आजादी मिला अपने को 15th of August 1947 जवाला नेरू अपने first prime minister पर है अब जो इंडिया का model था वो जिसे socialist जो बोलते ना कि private तो थाई नहीं पैसा तो हम ये socialist गौर्मेंटी companies फॉर्म करेगा और private को भी शामिल होने देगा ऐसा model दबना है socialist मतलब government ने फॉर्म किया mix मतलब private को भी शामिल होने दिया अब ये model क्या हुआ जब आजादी हुआ तो अपना banking system पूरा note कोई भी bank print कर रहा था तो government ने RBI को nationalize कर दिया in the year 1949 और exclusively currency का ताकत RBI को दिया सारे banks जो उसमें print कर सकते थे currency सबका ताकत बन कर वादी है ठीक है अब जो काइदे Britishers ने बनाय थे partnership act 32 sale of good act 1930 ठीक है तो अभी companies act 56 आने को time था उसके पहले companies act 1922 था गवर्मेंट ने यह सब act को continue किया ठीक है और public sector और state-owned corporation का का काम शुरू किया banking 1949 में RBI को ताकत दिया फिर धीरे धीरे जो state और society जो है ना state enterprises जो गवर्मेंट ने कुछ नए acts लाए companies act 56 लाया factories act 1948 लाया ठीक है ना industrial disputes act I think 1947 के असपस है income tax का नया काइदा लाया 1961 जो कि भी replace हो जाएगा by the direct tax code partnership act 32 भी जाएगा consumer के बारे में तो 1986 को act है consumer के बारे में तो सोचा वह नहीं था factories act 1948 चलो factory के बारे में industrial dispute act work means compensation act wealth tax customs act 1957 so 1940s 50s और 60s में बहुत सारे factory के related और देश के लिए जो जर्री acts आया कौन सा पहला लिखो चाहिए तो factories act 1948 आया ठीक है income tax act 1961 आया industrial disputes act उस ताइम में आया trade unions act 1926 अलड़ी Britishers का बनायवा अलड़ी था companies act 1956 आया जो कि अभी बंद होके government ने नया companies act 2013 लाया replace कर दिया क्योंकि companies act 56 बद पुराना thinking का था तो public sector आ गए अभी ICICI को लागू कर दिया ICICI को लागू कर दिया statuary company की जरूत है देश को SBI की जरूती तो SBI पार्लेमेंट के तुरू शुरू किया IDBI, SBI, ICICI आय समझ मैं यह पार्लेमेंट के तुरू शुरू किया फिर काइदेल आये दिरे दिरे बदलाव होना शुरू हुआ फिर देखा जाय तो 1970 में white revolution आया दूद का बड़ोतरी किया आज India is the largest producer of milk in the world 60 crore liters एक दिन में दूद इंडिया में बनता है जो की वर्ल्ड का largest है इसलिए तो दूद दही पनीर में अपन बहुत आगे आगे है क्योंकि दूद में margin 7-8% है पनीर दही सब में 15-20% है तो 1960 से 1980 में बहुत बदलावा है 1969 में 14 से कुछ banks nationalize कर दिये गये banks की जरूती तो वह बढ़ा दिया गया ठीक है फिर white revolution आया तभी इंद्रा गांधी के government थी ठीक है लाल बादू शास्त्री का भी रोल वहाँ पे हुआ तो status model of CSR यह क्या है यह एक ऐसा investment की बात करता है जो company के पास profit बचता है after tax reduction मतलब यह ऐसा जवाबदारी है जो अब stakeholder के तरफ निभाते हो और government का जिसमें government खुद के company शुरू करता है जो की public sector है और mixed sector की चलो private को भी आने लो लेकिन यह इतना deep चला गया कि BSNL ही था पुरे देश में MTNL Delhi और Mumbai में था तो जब private players आये जिसमें Vodafone पहले था उसमें AT&T बोलता था फिर धिरे धिरे दुसरे आये तो आज BSNL कोई भाव देता नहीं Hindu Sun Ambassador यह LIC उसका दबदबा कायम है Air India को बेचना पड़ा क्योंकि jet airways दुसरे जो private आये वो compete नहीं करता है सो धिरे धिरे गवर्मेंट ने यह सबको support दिया सो functioning जो है defining the function of defining जो CSR displays आपका जो responsibility है corporate का sustenance आप टिकने चाहिए क्योंकि Hindustan Motors बंद हो जाए आज Apple में देड़ लाग तीन companies Apple को जाने जो Reliance में एक लाग से ज्यादा लोग काम करते है तो आप समझो कि आज Reliance बंद ही होता है तो कितना करोडो अर्बो रुपय का नुकसान होगा लोग का नुक्री, Suppliers देश को कितना नुकसान होगा सो एक status model ऐसा है कि Government का भी involvement होना चाहिए और investment होना चाहिए देश के upliftment के लिए जहां अभी trends के लिए क्यों private sector क्योंकि 116-120 करोड की एक वंदे भारत आती है प्राइवेट के लोग कैसे इंवेस्ट करें गवर्मेंट ने पात्सो बंदे एक सवेस्ट पाच लाग करोड का ओडर दिया सो कितना भी रइस company रहा इतना तो इसलिए Government का भी रोई रहता है उसमें आपको social environment reporting यह सब आपको करना पड़ेगा मतलब आप खुद के भी company शुरू करो गवर्मेंट के और प्राफिट है उसका 2% यह सब calculation दे उतना spend करना पड़ेगा तो यह था status model जिसमें गवर्मेंट भी spend करता है प्रावेट को भी शामिल करता है और दोनों मिलकर देश को आगे बढ़ाता है तो यह था आपका status model वीडियो पसन है प्रावेट करना प्रावेट के रचेर करना और चैनल सब्सक्राब करना थैंक यू पर वाचिए